तो आज कि हमारी इस online class में हम discuss करने जा रहे हैं MIS Report Automations की MIS आपकी जो एक कोर्स है Advanced Action for MIS Executive के लिए है इसमें चीज़ें मैं आपको बढ़ाओंगा जो कि एक MIS Executive को चाहिए होता है तो MIS Executive के लिए जो चीज़ चाहिए वो चीज़ हम यहाँ पर आपको कराएंगे और आज हम बात करेंगे फॉर्मेटिंग के उबार अब लगर सर पहली class में हम फॉर्मेटिंग को बता रहे हैं इसका purpose है कि आप रिपोर्ट जब भी आप office में कुछ report बनाते हैं किसी भी तरह का office में अगर आप report बनाते हो तो उसका पहला काम क्या होता है oh इसलिए फॉर्मेटिंग जो है important part है तो फॉर्मेटिंग में क्या होना चाहिए तो फॉर्मेटिंग में अब जैसे की बोर्डर कलर वगड़ा करना तो आपको आता ही है इसमें कुछ ट्रिक्स है चलियो उस ट्रिक्स के ऊपर हम आपके साथ डिसकस करते हैं तो इसमें बाख करेंगे नमबर फर्मेटिंग जो की थोड़ा सा इन्पोर्टेंट है जिसे कि अगर बागी तो नंबर नंबर होता है अपका अकाउंटिंग भी होता है इसमें जो में है आपका आता है इसके डेट के आप देख लिए तो डेट चाहिए फंक्शन आपको दिख रहा है यूएस नोड पर है अगर मालेजे किसी और कंट्री के ल दिखा मालेजे मैं किसी के डूरेशन निकाला ओवर टाइम करें पैतालेस गंटे पचास मिनट तो अभी आपका दिख रहा है पैतालेस गंटे और पचास मिनट लेकिन गलती से अगर इस पे अगर जेनरल फॉर्मेट यहां से मैं मैं तो कर दिया था कंट्रोल शिट वन क्या है कि नमबर है तो यह जो नमबर है बेसिकली जो टाइम का सिस्टम है 24 घंटे को इसने पॉइंस में बाट रखा है तो यह आपका 45 घंटे है मतलब की 101.90 अब मुझे इसको वापस टाइम में कनवर्ट करना है तो जैनरल लोग क्या करते है कि टाइम पे जाते हैं और इसका कोई फॉर्मेट कर लेते इसमें से ध्यान रखिएगा कि इसमें से कोई भी फॉर्मेट करते हैं तो आपका 24 घंटे से ऊपर नहीं जाएगा तो यहां हमारा 37-35 आपको दिखरा होगा 37-35 उसको सेलेक्ट कीजिए और ओके कीजिए तब आपका यह चेंज हो जाएगा इसमें इसके बार इसमें अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है इसमें प्रेक्शन परसेंटेज तो नॉर्मल जो परसेंटेज अब परसेंटेज को भी एक बार समझ देए कि परसेंटेज क्या होता है परसेंटेज निकलना आता आपको सर्थ हाँ सर निकलना निकाली देए तो एक चीज़ आप एक सी में बता था सम्झा देता हूं जैसे आपने यहां पर फिप्टी लिग दिया अब मुझे इसके ऊपर परसेंटेज का सेंबल दिया यह आप परसेंटेज का सेंबल दोगी है तो आपका 5000 हो जाएगा तो आप यहां पर लिखेंगे 0.50 और इसके ऊपर आप परसेंटेज का सेंबल लगाना है तो आप यहां पर लिखेंगे हमारे यहां पढ़े जैसे कलेक्षिन का काम होता है अब जैसे मानलो किसी का टार्गेट है 100% और उसने किया 97% और इस महिने अभी मालो 80% पर चल रहा है तो उसको बोल फिर वो क्या करते हैं उसको नॉर्मलाइज करते हैं तो उसका आपको पता वो क्या नॉर्मलाइज कैसे करते हैं उसे करते हैं इस महिने का जैसे 80% मल्टीप्लाइबाइ लास्ट मंत का 97% डिवाइड़ बाइन इस सेवन परसेंट अच्छा हो देखी हां जी सब्सक्राइब करते हैं जैसे माल लीजिए कि पीछले महीने मेरा 180 सेल था ठीक है हां जी इस महीने का माल लीजिए मेरा सेले 185 तो यह सब्सक्राइब करता हम जैसे लिए कि पीछले मेरे इस महीने का गोड़ गोड़ लुदना और फिर ना तो यह चाल लेट टेस उसको अम लोग निकालने के लिए लिए खाए कि लेट टेस्ट मायनस मायनका माइनस प्रिविएस महिना और फिर जो रिजल्ट आएगा उसको डिवाइड वाइड कर देंगे प्रिबिएस मेहना, यह आपका रिजल्ट आया रता है, यह 2 परसंट का, 3 परसंट का ग्रोथ, द्वारा सम्झाने से रेक बार, 3 परसंट आग्रोथ आया, पिछले मैंने से इस महीने का, लिटेस मैने सो, देखे, इसमें क्या है, बतातों आपको, यह आप इसमें, अभी आगे चल के सिखाऊंगा ना आपको, मैथिमेटिकल फर्मॉला पर यूज करना, आगे चल के अप सीखे, ठीक है, तो मैथिमेटिकल आपको कोई भी ऐसे की फॉर्मूला हो या मैथमेटिक्स का फॉर्मूला उसको आप एक्सल सीट पे यूज कर सकते हो तरीका में आपको समझा दोगा मतलब कि हमें पता करना है कि हमारा पिछले पिरिएट के सेल्स के सेल्स के अकॉरडिंग, इस पिरिएड का सेल्स कितना परसेट किया है या फिर डाउन हुआ हुआ है ठीक है उसके लिए मैंथमेटिक निखालते हैं जो भी करना आपको सिखा दोगा हर जगा हर जगा कि अलग अपनी क्लिक्लीशटर रेट अगर होता है वो तो अभी मैं बताउंगा नोगा किसी और करक्वारिक होगा कंपणी में कि और कंपनी में नियुक्परी के से होगा पस आपके पास मैं थमेशनी फॉरमूला ओना चाहि यह लेकिन हमारे उसमें आएगा ना आगे चलके आपकर आओगा नहीं तो आपको टाइप करना होगा जिरो पॉइंट फाइप जिरो है तो इसके ऊपर आप परसेंटेज का सेंबल लगाएंगे तो फिप्टी परसेंट हो जाएगा ओके हम बता रहते हैं परसेंटेज का अब बात करते हैं फ्रेक्शन जैसे कि माल लेजिए कि यहां पर 2.5 है मैं इस 2.5 को यहां से इसे फ्रेक्शन में गया और इस 2.5 को 1.2 पर क्लिक कर दिया तो यह आगा आपका 2 1.2 इसी तरह से यहां भी हम प्रेक्शन में और भी है जैसे कि 3 Y 2 है यह आपको तबी होंगे उसको इस तरह के इसमें बाढ़ देंगे आपको एज हाफ लेवल्स या क्वाद्रस लेवल्स एट्रस लेवल्स या 16 लेवल्स कितरा से वो बाढ़ देते हैं इसके यूज बहुत कम ही होता है लेकि इसमें एक टेक्स्ट है और टेक्स्ट को समझे क्या है जिसके माल लिजिए कि इस कॉलन में मुझे अपना चेक नमबर डालना है इस कॉलन में मुझे अपना चेक नमबर डालना है अब मैं यहाँ पर सिंगल कोड लगा के मैं 0000 लिखता हूँ क्योंकि अगर मैं सिंगल कोड नहीं लगाया तो हमारा 070 नहीं करेगा तो हम single core लगाएंगे 00, 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो ले लिया अब मुझे पता है कि इस पूरे column में check ही लिखना है इस पूरे column में मुझे checks ही लिखना है तो हर एक sale में जाके मुझे equal लगाना पर जाएगा तो हर एक sale में हमें equal लगाना है उससे अच्छा है कि मैं यहाँ पर इस पूरे column को select किया यहाँ पर right click format sale और इसको मैं देता हूँ text यह पूरा column अब text बन गया अब यहाँ पर मैं कहीं भी किसी भी तरह का type कर सकता हूँ तो जो भी हम type करेंगे हो है आज़े text ही होगा मैं यहाँ पर sum लगाता हूँ तो देखेंगे आपका sum formula assign हो जाएगा but enter बारने पर perform नहीं करेगा क्योंकि इस cell में text सुरुदी समझ मैं आपको हूँ है जी सर बिलकुल text text है इसमें यह हो गया अब इसमें आगे बढ़ते हैं कि आप माल लिजे कि हो ठीक है type करते हैं समय हम 0 डाल लेंगे लगि किसी ने मुझे बीना 0 का ही text दे भेज दिया है तो मुझे क्या करना है कि इसमें 0 लगाना है तो अगर आपको 0 लगाना है प्रिंटिंग पर्पस से सिर्फ तो आप क्या करेंगे आप आप जाएंगे यहां पर इसके कस पर्मेट पर और यहां पर वान टू टू त्री पोर फाइब सिक्स टाइम जीव डालोगे तो छे डिजिट पूरा कर देगा लेकिन इसी वीजवल है कोगि एक मैथेमेटिकल ठीक कहती है कि किसी भी कंडिशन में आप ओं फॉर्मेटिंग के जड़िए विजवलिटी को चेंज नहीं कर सकते हैं तो यहां तो चेंज हुआ सिर्फ वीजवल चेंज हुआ है ओर इस नहीं हुआ है कि अगे कि मालिज़ेश कहींपे आपने मैनुवाली सिंगल कोड लगाया जिरो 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 तिर पर जिलो एट फोर फाइड लिख दिया अब देखने में दोनों से का logic या किसी तरह का look up बगर लगाते हैं तो दोनों यह आपस में match नहीं करेगा नहीं किया अज़र हम तो दोनों आपस में match नहीं करेगा ना करने के पीछे region कि दोनों यह सिर्फ 85845 है लेकिन यह 000845 है एक टेक्स्ट में है रेक नुमेरिकल इसके लिए आप क्या किजिए कि आपको और टेक्स फॉर्मला लगाएंगे कि कस्टम फॉर्माटिंगे कोई भी जाँ कोई भी फॉर्मेट को डियल में चाहिए तो टेक्स फॉर्मूला में हम अप्लाई कर देते हैं तो 1,2,3,4,5,6,6 तरह हम ने कर दिया और यहां सहर इसको एंटर मारते हैं पेज 00845 आगया है अब मैं इसको आपस में ब्रावर कर सकता हूँ अब यह ओक्या है ऐगके अब इसमें आगे बढ़ते हैं यह हमारा इसका था टेक्स का था इसमें आगे जानाएं जानाएं जैसे कि आगर माल लेजिए आपको मोईल लंबर लिखना है तो अब इसमें कहा है कि प्लॉस नाइन वन असेप्ट नहीं करता है प्लॉस नाइन वन किया आपने डॉबल एट जीरो टू फाइट से पे नाइन तरी डॉबल एट मैं करता हूँ जा देखिए यह आपका ई प्लॉस डॉबल वन आ गया ना तो यहां प्लॉस मैं लिख हूँ मैं को टॉक टॉस नाइन वन अपने आप ले ले अ मूं कस्टम पर जाएंगे और यहां पर मैं आप यतफ एंप करके प्लॉस नाइन वन और यहां पर रस्ट करदिा च então सब्सक्राइब करना मुश्किल हो जाता है कि कौन सा नंबर सही है और कौन सा नंबर गलत क्या मैं यहां पर जीरो को मैंनेज नहीं करना चाहता हूं यहां पर हैश दे देज़े जाए ओके लेने सब्सक्राइब तो हैश देने से क्या हुआ कि यह होगा अब जीरो हैश का में तो पंगा क्या हुआ है तो जो है आपको बताता हूं उससे पहले सा से चाहर इस तरवे आपने हैं जी सर हमारा तो डेली के काम है है मैं चाहता हूँ अभी मुझे इतना लिखना पड़ता है तो मैं चाहता हूँ तो देना है ना है है वन टू त्री फोर आश दे दिया इनवर्टर कमा में आठ वार एक्स अपनी फॉर्मेट में लिख दीजिए कि क्या है चीजिए हो गया बिल्कुल सही इस तरह से कर सकते हैं एक प्रॉलम और आप लोगे साथ होती होगी जवाब आप वह नंबर लिखते हैं नंबर लिखा तो यह आपका दस डिजीट एगाया डिजीट तक तो अराम सदिग गया जैसे आप 12 गुझाते हैं वह आपका इस तरह के साइंटिफिक फॉर्मिट में आ जाता है तो इसको जनल करते हैं तो इसको जनल कर दिया है इसको यहां से नहीं जनल तो हैं ही नंबर और कर दिख्कत होता है इस तरह कर लग जाते तो इसे हम लोग बताते हैं कि टेक्स्ट में जाए और यहां कस्टम में जाकर सिर्फ एक अड़रेट कर देजिए ठीक है अड़रेट करते ही सिर्फ एक हैस देजिए यह आपका नमबर आ जाएगा लेकिन ध्यान लखिएगा यह आपका 15 डिजिट तक यह दिखेगा सुलावा डिजिट जैसे आप डालेंगे जीरो हो जाएगा क्यों हुआ जीरो क्योंकि आपके सिस्टम की कापिसिटी 15 डिजिट की कैलकुलेशन की है समझें तो 15 डिजिट से जतना ज्यादा रखेंगे उतना ज्यादा हो उतने जीरो देदेगा और नमबर को वेलिट नहीं करेगा अब यहां पे और समस्तना है कि जीरो हैस का फंड़ा क्या है क्या है कि अब माल जी कि मैं यहां पर एक अमांट डिकाऊं फिप्टीन हंडेड एक मुझे यहां पर यहां पर सो करना है MRP 1500 इस तरह से अब क्या है कि हमने इस पर टेक्स लगा दिया इस पर मैं किसी भी तरह का mathematical calculation नहीं कर सकता क्यों कि टेक्स हो गया तो मुझे ऐसा चाहिए कि वीजबल हो सेम बट उसमें mathematical calculation कर सके तो उस केस में मैं यहां पर 1500 लिखूंगा इसके ऊपर अब देखे कोई भी prefix और suffix लगाना है मतलब कि कोई भी नंबर के आगे पीछे कोई रएक्टर या कुछ ऐसा चीज लगाना है उसको inverted कोम में लेगते है inverter कोमा MRP इ fresh jako MRP अब इसके आगे एक अगर हम hash और 0 ना लगाए तो शिर्फ और MRP यंगेगा song वह का number जो हे वह नंबर वीजेवल नहीं होगा तो आपका number जो है visual नहीं होगा लेकिन इस पी अगर मैं गया और hash दे दिया और ok कर दिया तो आपका number विजवल होगा तो इसमें आगर has के जगाव पे अगर आप 0 दे देते हैं तो जगाव पे अगर आप यहाँ पे 0 देते हैं तो जो digit को 5 दे दिया तो 0-5 कर रहेगा ठीक है सर ठीक है हम hash कम लगाते है जो हमें 0-maintain करना नहीं होता है जिरो कम लगाते है जिरो-maintain करना होता है hash और 0 आपको देना ही पड़ेगा इसके बगएर आपका काम नहीं चलेगा ठीक है ठीक है अब इसमें एक format painter है यह देखिए हाँ पर तो अब इसमें इसमें कहा है मुझे पता ही है कि इसको लिया और जहां पर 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 format करना है वहाँ पर click कर दिया format हो जाता है क्या लेकिन मुझे कई सार्व जगों पर सेम चीज को format करना है मुझे बार बार इसमें क्लिक करना होगा उपर में क्लिक करना होगा और फिर format करना पड़ेगा तो मैं यहां से इसी पर डबल क्लिक कर दूगा और अपने हिसाफ से format कर सकता हूँ इसकी शॉट कमांड क्या है सूर इसका रीजन नहीं याद होने का को कि मैं करीब 2009 से मैं पूरी तरह से ट्रेंडिंग में आ गया था तब से मैं ट्रेंडिंग दे रहा हूँ तो मैं माउस पॉइंट ही यूज करता हूँ क्योंकि माले जह मैंने shortcut क्या यूज किया पता तो नहीं चले का ना सर कि मैं तो यह बहुत यूज करते हुआ तो यिवारा बार क्लिक करने की जुरुत आपको नहीं पड़े गाए इसकी shortcut कोई होती नहीं आपड़ेगा आल्ट के साथ और जो होता ना पी एफ एफ एक करेंगे तो कि अज़ी डबल क्लिक कर देंगे तो आपका सही रहेगा जी अज़ी और इसमें हलो वाजा नहीं सर भूर यूज़ करते है ना कि ईए आप की आप यहां से आउटलाइन चाहिए यहां भी चाहिए इस तरह से भी चाहिए यह कर सकते हैं अब का ठीकन चाहिए है क्लर्ट चाहिए यह आपके ले सकते हो अब बताव कर सकते हैं इंडulator आपका फीर हुआ ट्राएफ कर सकते हैं यह ऩो के ना ले लिए अपनी हिसाब से जहां मर्जी ऊहां डॉब कर सकते हैं जैसे मर्जी ऊसे डिरेकर अ कर है को कि इसका इसका हई हम लोग qorde ऐसी Simmons कि जहां पे डेटा है वहां पे अपने आप चाट घए सैंड है आप चाहते कि जितना दूर डेटा है उतना दूर अपने आप बॉर्डर लग जाए डेटा हटे तो बॉर्डर हट जाए अंजी वह कंडिशनल फर्मेंटिंग से होगा वह आगले एक दूर क्लास बाद बताऊंगा अच्छा ठीक है ठीक है तो ड्रॉ बॉर्डर होता है प्र आप का प्तार मुझे बीच में दो-تीन जोह का बॉर्डर नहीं रखना है फित-फित-फित करते सब्सक्राइब करते हैं जो अगलेगे जिए अगले लिजिए और जिद्धा कर बॉर्डर हटाना है वहां का एता दीजिए ठीक है एच्छी की हो इसका ने तो यह तो छोटी मुटी चीज है इसलिए बता आगे बढ़ते हैं इसमें अगर पास आता है आप फॉर्मेटिंग में अब यहां आपकी तो कस्टम फॉर्मेटिंग है किस्टम फॉर्मेटिंग नहीं फिनिश नहीं है अब कस्टम फॉर्मेटिंग को आगी और ज़्यादा सीखने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा एक आर्टिकल है ठीक है कि में चोटा मत समझे कस्टम फॉर्मेटिंग बहुत बड़ी चीज है और आपको वीवीय तक पीछाने चोड़ती है कि उसकी हमें ज़रुरत पड़ती है क्योंकि इसकी बहुत ज़्यदा हमें ज़रुरत पड़ती है कस्टम फॉर्मेटिंग की एक आर्टिकल है और आर्टिकल हम आपको नहीं है आपका इसमें कस्टम फॉर्मेटिंग के बारे में आपको फॉर्वर्ड करें तो कस्टम फॉर्मेटिंग के बारे में अच्छी तरीके से बताया हुआ है अधिर मेरे परता हिए या ईमिला इस नील सुनील डॉट्ट शार्मा शार्मा अधिरेट के एमसी एमसी जी डॉट नो नो य। यदि सुम्सीजी दो बार एमसी जूबर आमसी एमसी एमसी जुड़ एमसी दुब़र कि ना ना सर जी अटा दीजिए एम सी एम सी जी जी ठीके सर आपका क्या सुनूं जी जवाज नहीं आ रही है